गौड़ इस वक्त मेरे साथ जुड़ चुके हैं। नीरज, क्या कुछ अपडेट है, कब तक इस पर फैसला आएगा?
देखिए, अभी करीब जो है 4:30 बजे के आसपास जो है कोर्ट की तरफ से कहा गया था कि दोबारा से कोर्ट बैठेगी, उसके बाद में आदेश जो है वो सुनाया जाएगा। अभी सभी वकील जो हैं जज साहब का इंतज़ार कर रहे हैं। उसके बाद ये जानकारी है कि कुछ ही देर में जो है अब फैसला आने वाला है कि आखिरकार में जो अरविंद केजरीवाल है वो क्या जो कि सीबीआई है उनकी कस्टडी में रहेंगे या फिर दोबारा से जो है उनको न्यायिक हिरासत में भेजा जाएगा। लेकिन जिस तरीके से जो बातें निकल करके सामने आई हैं कि करीब 5 दिनों का जो रिमांड है वो सीबीआई की तरफ से कोर्ट से जो है कोर्ट से मांगा गया है। अब देखना ये होगा कि आखिरकार में कितने दिनों का रिमांड जो है सीबीआई को दिया जाता है। और उसी के साथ में ये भी कहा जा रहा है कि जिस तरीके से कयास है कि आखिरकार में ये भी हो सकता है कि आखिरकार उनको न्यायिक हिरासत में भेज दिया जाए। लेकिन जो ज़्यादा चांस है वो यही है कि आखिरकार में उनको जो पुलिस कस्टडी है, जो कि सीबीआई की कस्टडी है वो दी जाएगी। और इसी के साथ ही जिस तरीके से सुबह के वक्त जब इनको जो कि प्रोडक्शन वारंट के ज़रिए जब इनको लाया गया था और उसी के साथ में उनको कोर्ट में पेश किया गया और उसके बाद में जो उनके वकील थे केजरीवाल के, वहीं इसी के साथ ही जो सीबीआई के वकील थे उन्होंने अपनी दलीलें रखी और आखिरकार बताया कि आखिरकार जो केजरीवाल है उनकी गिरफ्तारी क्यों बनती है, उनकी गिरफ्तारी उनको क्यों करनी है। और इसी के साथ ही जो पूरे ग्राउंड थे वो आखिरकार उन्होंने कोर्ट के सामने रखे और उसी के साथ कहा कि अब हमें जो है इसको जो है इनको जो है हमने गिरफ्तार कर लिया है। और उसी के साथ ही उन्होंने बताया कि आखिरकार इनकी गिरफ्तारी क्यों है। और अब देखना ये होगा कि आखिरकार में कोर्ट का क्या आदेश आता है। कुछ देर बाद जो है सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे।
इसके पहले क्या तर्क सीबीआई की तरफ से दिया गया था नीरज?
देखिए, सीबीआई ने तमाम तर्क ये रखे हैं कि आखिरकार में जिस तरीके से जो उनके गवाह थे और उसी के साथ में जो उनके स्टेटमेंट रिकॉर्ड हुए थे, पैसों का जो पूरा लेन देन हुआ था वो आखिरकार किस तरीके से हुआ था, पैसों का जो कि लेन देन था और उसी के साथ ही पैसे कहाँ पर खर्च किए गए थे चुनाव में, इन सभी बातों को लेकर के कोर्ट में रखा गया और कोर्ट ने इन्हीं सभी बातों को ध्यान से सुना। और इसी के साथ ही जो अरविंद केजरीवाल के वकील थे उन्होंने इस बात का विरोध भी किया, लेकिन उसी के साथ ही ये कहा गया कि काफ़ी देर सुनने के बाद में कि 4:30 बजे के आसपास जो है कोर्ट अपना फैसला सुनाएगा कि आखिरकार में आगे का क्या रुख रहेगा। और उसी के साथ अभी कुछ देर में सारी जो बातें हैं वो सारी क्लियर हो जाएंगी कि आखिरकार में अरविंद केजरीवाल कहाँ जाएंगे, जेल जाएंगे या फिर सीबीआई के पास जाएंगे। तो क्योंकि सीबीआई ने इस पूरे मामले में पहले भी अरविंद केजरीवाल को पूछताछ के लिए बुलाया था, जिसमें उनसे सारी बातें पूछी गई थी, पूरा जो लीकर स्कैम हुआ था आखिरकार इसमें कितने लोग शामिल थे और किस तरीके से इस पॉलिसी को बनाने के लिए कितने लोग इसमें इन्वॉल्व थे और जो पैसा आया था करोड़ रुपए वो आखिरकार में कहां पर खर्च किया गया था। तो उन सभी बातों को फिर से जो है अरविंद केजरीवाल से सीबीआई की टीम जो है जब उनको गिरफ्तार किया है, उसके बाद में अगर वो अपने साथ लेकर के जाती है तो करीब 5 दिनों का जो रिमांड मांगा गया है, तो कितने दिनों का रिमांड जो है वो कोर्ट की तरफ से दिया जाता है, ये सभी बातें जो हैं कुछ देर बाद क्लियर हो जाएंगी। और इसी के साथ ही सीबीआई के पास भी वो पुख्ता सबूत हैं जिस बिहाफ पर उन्होंने ग्राउंड बना करके अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया है।
अरविंद केजरीवाल की तरफ से बार बार इस चीज़ को रिपीट किया गया कि वो निर्दोष हैं और मनीष सिसोदिया भी निर्दोष हैं, जबकि सीबीआई की तरफ से ये कहा गया कि अरविंद केजरीवाल ने स्वीकृति बयान दिया जिसमें मनीष सिसोदिया को का माना गया है कि ये जो नई आबकारी नीति थी वो मनीष सिसोदिया के दिमाग की ईजाद थी।
देखिए, आपने पूरा सही कहा है और उसी के साथ ही तमाम जो दलीलें जो हैं वो जो उनके वकील हैं उनकी तरफ से रखी गई थी और इसी के साथ ही जो स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने भी अपनी दलीलों को रखा और उसके बाद में कोर्ट को संतुष्ट किया और आखिरकार बताया कि इसमें पूरे तरीके से जो पैसा था वो चुनाव के दरमियान भी वो जो पूरा पैसा था वो जो है उसमें खर्च किया गया था, इस तरीके की बातें रखी हैं। और ये भी कहा कि उनकी तरफ से सरकारी जो वकील हैं कि आखिरकार में अगर उनको गिरफ्तार ही करना होता तो आखिरकार वो चुनाव के दरमियान भी इसको गिरफ्तार कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। और इसी के साथ ही इसमें कई बातें रखी गई, तो उसी के साथ जो केजरीवाल के वकील हैं उन्होंने भी कहा कि सीबीआई की अर्जी पर जवाब दाखिल करने के लिए उनको वक्त चाहिए और शाम तक का वक्त उन्होंने कहा था, आखिरकार वो देते हैं तो शाम तक वो अपना जवाब भी दाखिल कर देंगे। लेकिन उसी के साथ जो सीबीआई के वकील थे उन्होंने कहा कि अभी कोई अर्जी ऐसी पेंडिंग नहीं है, जांच कैसे हो ये तय करना एजेंसी का काम है और रिमांड अर्जी की एडवांस कॉपी देने की ज़रूरत नहीं है। और उसी के बाद ही सीबीआई ने साफ कर दिया कि आखिरकार में हम जो है केजरीवाल को गिरफ्तार कर रहे हैं और उसके बाद में कोर्ट में ही जो गिरफ्तारी का जो प्रोसेस होता है वो पूरा किया गया और उसके बाद में कोर्ट से कहा गया कि आखिरकार में वो जो है इजाज़त दे कि जो केजरीवाल हैं उनसे पूछताछ की जाए और कोर्ट रूम में ही उनसे जो है कुछ देर के लिए पूछताछ की गई थी। उसके बाद में फिर उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है और उसके बाद में ये भी कहा गया कि उन्हें 5 दिनों की जो कस्टडी है वो चाहिए ताकि जो पूरा सीक्वेंस जो कि पूरा स्कैम हुआ है उसका जो सीक्वेंस है वो जाना जा सके।
तो अब इस मामले में अरविंद केजरीवाल की मुश्किलें आप किस तरीके से बढ़ते हुए देख रहे हैं नीरज, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा कि एक तरफ तो ईडी के मामले में वो राहत की कोशिश कर रहे हैं, अब सीबीआई की दबिश भी उन पर पड़ रही है, तो अब उनके तरफ दो तरफा मार पड़ने जा रही है।
बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल के बारे में जो उनके पार्टी के तमाम जो बड़े नेता हैं उनको ऐसा लग रहा था कि आखिरकार में जो अरविंद केजरीवाल है वो जेल से बाहर आ जाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से राउज एवेन्यू कोर्ट ने जो अपना आदेश सुनाया था और उसी के बाद जो है अगले दिन ही जो कि ईडी की टीम थी वो जो हाई कोर्ट पहुंच गई थी। उसके बाद में फिर वहां पर रोक लगती है और उसी के बाद में जो कि फिर उसके बाद में जब सीबीआई की टीम जो है इनसे पूछताछ करने के लिए तिहाड़ जेल पहुंचती है तो उसके बाद में ये निकल करके सामने आता है कि आखिरकार में उनको जो है सीबीआई को प्रोडक्शन वारंट की ज़रूरत है। उसके बाद में आज सुबह उन्हें दिल्ली पुलिस की टीम जो है इनको लेकर के राउज एवेन्यू कोर्ट पहुंचती है और फिर वहां पर पुलिस जो कि सीबीआई है वो उनको गिरफ्तारी की बात करती है कोर्ट के सामने। उसके बाद में उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। यानी कि साफ तौर से कहें कि ईडी ने गिरफ्तार किया, उसके बाद में सीबीआई ने गिरफ्तार किया, लेकिन ना तो ईडी की तरफ से जो गिरफ्तारी हुई है उसमें कोई जमानत मिली है और ना ही जो सीबीआई की टीम ने गिरफ्तारी की है उसमें कोई रियायत जो है अभी तक कोर्ट की तरफ से दी गई है। अभी जो आदेश है वो पेंडिंग में है। कुछ देर बाद जो है सारी जो चीज़ें हैं वो सारी क्लियर हो जाएंगी कि आखिरकार में केजरीवाल का जो आगे कहाँ जाएंगे, वो जेल जाते हैं या फिर सीबीआई के पास जाते हैं। तो यानी कि साफ तौर से अब देखा जाए तो दोनों तरफ से जो है केजरीवाल जो है वो घिर चुके हैं और इसी के साथ उनकी मुश्किलें जो है आगे आने वाले दिनों के भीतर जो है और ज़्यादा बढ़ती जाएंगी।
तो आज इस मामले में क्या कुछ जो भी दलील दी गई सीबीआई की तरफ से या फिर अरविंद केजरीवाल के पक्ष की तरफ से, क्योंकि कोर्ट जो भी फैसला देगा इस केस में, इतने दिनों से जेल में रहने के बाद सीबीआई अगर आप रिमांड मांग रही है, अपनी कस्टडी चाह रही है, तो कोर्ट को तो कन्विंस भी करना पड़ेगा कि इसके पीछे वजह क्या है।
देखिए, बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि जब इनको गिरफ्तार किया गया था, सीबीआई ने गिरफ्तार जब उनको करने की बात कर रही थी तो उसी दौरान जो है कोर्ट ने भी पूछा कि आखिरकार अभी ही गिरफ्तारी क्यों की जा रही है। तो उसके बाद में जो सीबीआई की तरफ से कहा गया कि केजरीवाल को इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम जमानत पर थे और उसके बाद उन्हें चुनाव प्रचार के लिए जो है जमानत भी मिली थी। अगर उन्हें गिरफ्तार किया जाता है तो गलत संदेश जाता, इसलिए हम सुप्रीम कोर्ट के आदेश की गरिमा को भी गिराना नहीं चाहते थे। इस तरीके की बातें उन्होंने रखी और उसके बाद में फिर बताया कि आखिरकार में ये बातें भी कहा, सीबीआई ने कोर्ट के सामने कहा कि केजरीवाल 11 बार गोवा गए थे। केजरीवाल जो है वो 11 बार गोवा गए थे, हमारे पास टिकट भी है, पेमेंट का रिकॉर्ड भी है। और इसी के साथ उन्हें जब इस बारे में पूछा जाता है तो आखिरकार जवाब में वो यही कहते हैं कि उन्हें याद नहीं है। जब केजरीवाल से पूछा जाता है, जब उनसे पूछताछ की जाती है तो वो कहते हैं कि हमें याद नहीं है। तो उसी के साथ ये कोई 10 साल पहले की बात नहीं है जो कि उनको याद नहीं है, वो भूल गए हों। ये बातें जो हैं सीबीआई के जो वकील थे, सीबीआई की जो टीम थी, वो बातें जो हैं कोर्ट के सामने रखी हैं। तो यानी कि सबसे गंभीर बात है कि आखिरकार आप 11 बार गोवा गए हैं, जब उसके बाद में सीबीआई आपसे पूछ रही है तो सवालों का जवाब देने के बजाय आप उनसे कह रहे हैं कि हमारे पास में मुझे याद नहीं है कि आखिरकार मैं कितनी बार गया था और कहाँ कहाँ लोगों से मुलाकात की थी। और उसी के साथ उन्होंने सीबीआई ने जो कोर्ट के सामने बातें रखी उसमें ये भी कहा कि हमें 5 दिन की कस्टडी चाहिए। और फिर सीबीआई ने ये भी कहा कि अभी केजरीवाल की गिरफ्तारी की ज़रूरत है क्योंकि हमें जुलाई तक जांच पूरी करनी है, तो इसी वजह से इनको गिरफ्तार करना ज़रूरी है और उसके बाद इनकी कस्टडी भी ज़रूरी है। और अभी जो केजरीवाल के जो वकील थे उन्होंने तमाम बातें रखी, जिरहा की, और उसी के साथ उन्होंने भी अपनी तरफ से ये जो दलील रखी कि अभी तक जो सीबीआई की ओर से केस दर्ज किए गए हैं, जितनी चार्जशीट दायर होती है, तो उसमें अभी तक कोई चार्जशीट जो है जिस तरीके की बातें रखी हैं और इस केस में मेरा आरोपी के तौर पर जिक्र नहीं है, कि यानी कि जो वो लिख रहे हैं कि केजरीवाल के बारे में कि वो अभी तक आरोपी के तौर पर कोई जिक्र नहीं है जो कि चार्जशीट फाइल हुई है, इस तरीके की बातें रखी हैं। और पिछले साल 16 अप्रैल को जो बयान दर्ज हुए थे, अब तक की सीबीआई ने कोई पूछताछ की जरूरत नहीं समझी थी, लेकिन अचानक से ही आखिरकार सीबीआई क्यों पहुंच जाती है तिहाड़ जेल और उनसे पूछताछ करती है, उसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लेती है। जी।
ठीक है, आप मेरे साथ बने रहिएगा, आगे भी आपसे हम बात करेंगे।